Hey guys and welcome back to another video तो अब भी जस्ट मैं Canon का एक wide angle lens, used lens लेकर आया हूँ एक फ्रेंड से So I've purchased a used lens मैंने सोचा क्यों नहीं एक वीडियो बनाई जाए where I talk about things जो मैं एक lens लेते time, used lens लेते time ध्यान रखता हूँ जो मैं चेक कैसे करता हूँ lens को कैसे मैंने किया ये वाला lens है ये मैं व्लोगिंग के लिए ले रहा हूँ तो चलो मैं दिखाता हूँ So अभी मैं Avninder से I was buying a lens Canon का 1018 So I thought of making some tips की कैसे what all you have to keep in mind while using a used lens So this is the Canon 1018 lens So Avninder has to leave So I'll tell you some tips की कैसे आप अपने lens को check कर सकते हो when you are buying a used or second hand lens Now in case if you have wondered की मैंने ये वाला effect कैसे किया Let me tell you guys Skillshare एक ऐसा platform है जो मैं पिछले I think एक दिविट महीने से यूज कर रहा हूँ It is basically a website जहां पे जाके आप किसी भी genre की वीडियोस देख सकते हो चाए वो photography हो चाए वो वीडियोग्रफी हो अगर आपको transitions इस effect की तरह अगर आपको सीखना हैगी आप कैसे creative transitions कर सकते हो मैंने अभी recently I think कल ये वीडियो देखा था transitions के बारे में क्योंकि मैं Premiere Pro में edit करता हूँ तो यहां पे I got to know few interesting transitions जिसमें से एक मैंने इस clip में use किया अगर आप let's say photographer हो मेरी वीडियो तो आप देखी रहे हो अगर आपको और कुछ different videos देखनी है बाहर क्या trend चल रहे हैं किस तरह से लोग photography कर रहे हैं कुछ creative ideas वहाँ भी आपको easily मिल जाएंगे so skill share के साथ मैंने collaboration किया and this is a sponsored video just to clarify नीचे एक link है सबसे पहला link जो मिलेगा पहले 500 लोग जो इस link से मेरे reference के through register करेंगे उनको 2 months का free premium account skill share का मिलेगा so if you are interested do check it out नीचे description में link मिल जाएगा okay so यह रार Canon का 10-18mm lens जिसके बार में मैं आपको बता रहता भीचा I recently got used lens है f4 to f5.6 variable अपर चो है I am making this video is मैं आपके साथ कुछ point share करना चाहता हूँ कि this is I think my second or third lens जो मैं used lens ले रहा हूँ अब इसको मैं कैसे चेक करता हूँ क्या procedures होते हैं वो मैं आपके साथ share करना चाहता था so let's start with the first point but उससे पहले I want to share एक question जो आपके माइं में होगा कि why get a used or second hand lens जब हम नया lens ले सकते हैं why I went for this used camera सबसे पहली चीज़ इसका जो price है अब usually जब कोई lens को sell कर रहा होता है उसके माइं में यह होता है कुछ points हो दे हैं या तो उसे अपना camera system स्विच कर रहा है Canon to Nikon या Canon to Sony यह हो सकता है कि उसको lens upgrade करना हो या हो सकता है कि उसका lens ज़ादा use ना हो रहा हो इस case में manager से lens लिया उसका यह lens इतना use नहीं हो रहा था उसके पास यह lens काफी टाइम से ऐसी पढ़ा हुआ था तो rather than keeping a lens यह thought कि इसको sell कर देते हैं उसने में से पूछा अपने friend के truth सूरयांच जो मेरी वीडियो में आचुके पहले है so हमारी जो भी बात हुई and I got a good price on this lens जो नए lens का price है उससे almost half से थोड़ा ज़ादा पड़ा so मैं ऐसा मानता हूँ कि अगर आपको एक अच्छी डील मिल रही है अगर आप चेक करके देख रहे हो आपको lens अच्छा लग रहा है there is no harm in getting a used lens क्योंकि एक जो lens है I believe उसकी life 5-6 साल तक तो easily होती है अगर बहुत बुरी तरह use नहीं हो रहा this I think 1-1,5 साल use हुआ है अब इस lens को अगर मैं ले रहा हूँ I know मैं इसको 2-3 साल easily चला सकता हूँ अगर मैं नहीं आ लेता उसको भी मैं शायद उतना ही चलाता तो अगर मेरा almost half cost एक used lens में मेरा काम हो रहा है और मैं को vlogging के लिए चाहिए था so I don't think it's a bad deal at all एक चीज़ मैं आपको पता ना बूल गया मैंने कुछ ताइम पहले Canon का 85mm lens लिया था 1.8 जिसका उस ताइम पे नए lens का MRP 27,000 था मैंको 2 साल used lens 17,000 का मिला था मैंने उसे एक साल यूस किया and can you guess मैंने उसे कितने आपेजा I sold it for 16,000 एक साल यूस करा और सिरफ 1000 का मेंको उसमें loss हुआ तो imagine एक साल यूस करके सिरफ 1000 का मेंको लेंस पड़ा यह benefit है जब आप यूसे लेते हो you can easily sell it off अभी मैंने जिस भी प्राइस पे lens लिया अगर मैं इसको कल को sell भी करता हूँ hardly मैंको कुछ लॉस होगा and I can easily get that money back यह एक बहुत बड़ा plus point है when you are buying a used lens okay so now let's talk about few things that you have to keep in mind when you are getting a used lens or second hand lens सबसे बहली चीज है आपका source अब वो आपको चेक करना है कि वो source reliable है या नहीं like in this case it was through a friend तुमें को पता था I can't trust him अगर आप OLX यहाँ किसी ऐसे source के थूरू किसी से used lens लेने जा रहे हो make sure पहली चीज आप ऐसी location पर मिलो जो आपके लिए easily known हो या आपको पताएगी वहाँ पर it's safe to meet ऐसा नहीं है seller आपको कहीं बुला रहे है और बहाँ जा कि आप उसे मिल रहे हो because I am not saying कि हर बार ऐसा होगा but you never know कुछ भी हो सकता है तो इसलिए एक source को आप अच्छे से चेक करना double cross करो अगर आप Facebook के तरू देख रहे हो किसी से आपकी बाहत हुई है check his profile, check his background क्योंकि कहीं बार ऐसे cases भी हो जाते हैं कि वह आपको कहीं जगा किसी lens के उससे बुलाएगा और आपको पहसे लेगे भागे है कुछ भी हो सकता है so always play safe second thing है आपको physically you'll have to check the lens सबसे पहले जब आप लिंस को अपने आपने लोगे seller से so physically you have to see कि इसके जो switches है all the switches are perfectly fine and एक तो यहाँ पर फिजिकली वो चल रहे हैं नहीं उसके बाद आपको इसके बाद आपको अगना है जो front element है lens का उसको आपको अच्छा से चेक करना है कि उसमें कहीं scratches ना हो अब यह चीज़ें आपको तब ही करनी है जब आप lens चेक कर रहे हो seller के सामने है because बाद में हो सकता है वो बोल दे कि आपने खुद से scratches कर दिया है जो भी है and it is preferable कि आप daytime में अगर lens चेक करो तो वो ज़्यादा बेटर है क्योंकि अगर आप low light में चेक करोगे तो वो सकता है scratches अच्छे से अगर होंगे तो ना दिखें उसके बाद back cover निकालके जो back mount है जिसमें यह आपके camera में जो जादा है यह आपको thoroughly check करना है कि कहीं इसका कुछ thread अगर है वो कुछ तेड़ा बेटा ना हो कहीं कुछ तूटा ना हो उसके बाद यह जो connectors होते हैं यहाँ पे यह आपको check करना है कि कहीं कुछ damage ना हो because अगर यहाँ पे damage होगा यही information pass करता है camera में तो अगर यहाँ कुछ damage होगा तो वो information camera में नहीं जाएगी so these are some things जो आपको physically check करना है and obviously पीछे का जो glass element है उसको check करना है एक चीज मैं आपको बतायता हूँ जो मैं चीज यूज करता हूँ जो method यूज करता हूँ कि front element पे कुछ dust particles यहाँ कहीं fungus तो नहीं है यह काफी अच्छा I would say एक method है जिसके थूँ आप check कर सकते हो कि आगे से तो आप ऐसे देख लोगे but back side से आप जब light throw करोगे front element पे easily आपको दिख जाता है कि कहीं dust यहाँ fungus तो नहीं है यह चीज आप ज़रू ट्राय करना because इससे आपकी image quality पे काफी फरक पड़ेगा अगर dust यह fungus हुआ उसके बाद में क्या test करता हूँ I shake the lens and check कि कहीं कुछ elements या कुछ अंदर जो या glasses align होते हैं लेंस के अंदर उनमें कहीं जादा gap तो नहीं है या कहीं हो सकता है गिरा हो हैं अंदर से कुछ ना कुछ damage हो आपको इजली पता लग जाएगा if you see कि कुछ जादा noise आ रही है थोड़ा पहुत हमेशा रहेगा अब अगर आपको कुछ जादा दिखे then you must do the next step जो की है mount the lens on the camera and सबसे पहली चीज जो आपको करनी है हर एक aperture values पे आप photo लो and see that the aperture exactly वैसे काम कर रहा है for example if minimum aperture value से maximum aperture value पे आप shoot करो and see if the aperture blades are properly working because हो सकता है कि with time aperture blades शायर damaged हो तो वो एक चीज आपको ज़रूर check करनी पड़ेगी that can be done by clicking at different aperture values उसके बाद जो नेक्स आपको करनी है वो है lens को manual focus पे डालना है and manually 3-4 जगा पे आपको focus करके you have to check if it is properly focusing उसके बाद आप auto focus पे डालके check 5-6 जगा different close distance पे and then दूर के distance पे focus करके देखो कि वो focus की speed जो है काफी ज़ादा slow ना हो वो एक चीज आपको ज़रूर चेक करना पड़ेगा so I think यही 6-7 points थे जो मैंने आपके साथ share करे जो चीज मैं follow करता हूँ while buying a used lens and trust me used lens लेने में कोई खराबी नहीं है अगर आप एक trusted source से ले रहे हो and you know how to test or check a lens सबसे important चीज जैसे मैंने आपको पताया एक lens पांचे साल अराम से चलता है अगर वो एक-दो साल पुराने lens भी है you can still get it अगर आपको 30-40 यहां even 50% less पे भी lens मिल रहा है this is something really good आप उसकी जगह हो सकता है दो lenses ले सकते हो so यही था एक informative video जो मैं आपके साथ share करना साथा do comment and let me know your views हम इसी तरह आगे interesting and informative videos में मिलते रहते हैं तब तक take care and keep clicking हम आपके साथ कर दो